मेडम नमस्कार मेडम आज एनुल डे का प्रोग्राम है तो किस तरह तरह से मना रहे हैं आप लोग ऐनुल डे देखिये आपको तो पता है कि कालका पापिक स्कूल बच्चों की होलिस्टिक डिवलपमेंट लीब बहुत धिहान देता है चाहे वो स्पोर्ट्स हों तमाम एकाडेमिक्स एक्टिविटीज हों और चैनल डे का मतलब यह होता है कि पुरे साल में बच्चे ने जो सीखा ठीचर से अपने ग्रूप से अपने फैमिली से फ्रेंड से उसका एक तरह से पैरेंट्स भी आकर देखते हैं कि बच्चों के इंदर क्या वो क्वालिटी आ तो साल के आखिर में बहुत जरूरी होता है कि बच्चे अपनी जो सीखी जो कलाएं हैं जाए डांस के फॉर्म में हो जाए जिमनासिटी के फॉर्म में हो और हमने आज का थीम दी आविशकार यानि की साइंटिफिक एक फ्लेवर हमने देने कोशिश की कि किस तरह भारत में कहां जहां सुई भी नहीं बनती थी आज तमाम वो विशकार होते हैं और किस दहां से भारत आके बढ़ा वो एक फोकस है जाके एक बार हम याद रखें उन सब कांट्री की जिन जिन लोगों ने कांट्रीविट कि आज भारत कितना महन बनाया उस संदर्व में और बच्चो पिकनिक और आउटिंग भी हो जाती है देखिए और इतनी बड़ी हमारा स्कूल है प्लेकराउन है और बहुत अच्छा एक माहल बनता है बच्चों के लिए और मुझे लगता है और बच्चों का कनेक्ट के साथ होना बहुत जरूरी है इसलिए स्कूल में ही आके आप होती है तो क्या मैसेज देना चाहती है पबलिक और बच्चों को फास यह की देखिए बच्चों का भविश्य बहुत जरूरी है और अच्छे स्कूल में पढ़ाएं अब फोकस रहें एकाडेमिक्स में और कनेक्ट बना करें स्कूल के साथ अगर स्कूल से कनेक्ट बना रह अब आपसे बाचित करके मेरी क्रिस्मस हैपी निव यह परिदवाद निवज की तरफ थांक यू गड्लस यू थैंक यू मैडम है यह देखिए बच्चे बहुत खुश हैं उपर ड्रोन ऊड़ रहा है यह देखिए उपर ड्रोन ऊड़ रहा है खुश हो बच्चों हलो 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 राम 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 नमस्ते जी नमस्ते हाँ देखिए बच्चे कितना खुश हैं आज एनुवल डे है आज एनुवल डे है क्रिस्मस डे आने वाला है और बच्चों के लिए बहुत बड़िया प्रोग्राम है से पहले तो बच्चे बहुत खुश हैं तो आप लोग देखिये तो आप देखिये बहुत सारे लोग यहां पर आचुके हैं और यहां की लोकल लोग भी हैं, आरडवली की लोग हैं, कई सोसाइटी की लोग हैं, प्रोग्राम में आ चुके हैं, और बहुत बढ़िया प्रोग्राम होगा, गोजिक भी होगा, मस्थी भी होगी, बहुत सारी चीज़े होंगी. We acknowledge the talent of our position holders. The position holders who have been struggling and facing many challenges and difficulties to be the pioneers. In fact, that's all because of their own perseverance, constancy and immovability that they are selected as champions. I would like to start with academic awards for the session 2021-2022. So we have We request the audience to give a huge round of applause to all of the academic scholars. We request the audience to give a huge round of applause to all of the academic scholars. आपको बेख रहे हैं आपको बेख रहे हैं यह भी बच्चे हैं देखिए जो आल राउंडर है और मेहन्ती हैं उनको अवार्ड सुजिया दा रहा है और रहा है, आपको बनुदा रहा है जैको और उनको फ्रीदावाद नहीं कर दो हाँ प्राभणदर प्रतावचिए नमस्कार